नमस्कार, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं NYAY TV. देश के 50वें प्रधान न्यायाधीश बनने जा रहे जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने इलाहाबाद हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के तौर पर जो फैसले दिए वो न्याय के नजीर बन गए। जस्टिस चंद्रचूड़ ने यहां अपने सवा तीन साल के कार्यकाल में न सिर्फ न्यायिक प्रशासन को मजबूती दिया बल्कि न्यायपालिका को लोकतंत्र के एक मजबूत स्तंभ के रूप में परिभाषित किया। बता दें कि 11 नवंबर उन्नीस सौ उनसठ को जन्मे न्यायमूर्ति धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ सुप्रीम कोर्ट के मौजूदा सिटिंग जज हैं और उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी से एलएलबी की है। साथ ही उन्होंने Australian National University, Harvard Law School और कई विदेशी लॉ स्कूलों में भी लेक्चर्स दिए हैं और उन्हें उन्नीस सौ अंठानवे में बॉम्बे हाई कोर्ट द्वारा सीनियर एडवोकेट के रूप में नामित किया गया था और फिलहाल वह सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जज हैं। और जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने 13 मई 2016 को सुप्रीम कोर्ट के जज का पदभार संभाला था और वह सुप्रीम कोर्ट में आने से पहले इलाहाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रह चुके हैं। इससे पहले वह बॉम्बे हाई कोर्ट में भी काम कर चुके हैं और कई बड़े मामलों में वह फैसला भी सुना चुके हैं, जैसे सबरीमाला, समलैंगिकता आधार और अयोध्या से जुड़े मामलों में वह जज रह चुके हैं। इलाहाबाद हाईकोर्ट की 150वीं वर्षगांठ के अवसर पर आयोजित समारोह के उद्घाटन पर उन्होंने अपनी दूरदर्शी सोच से देश को न्यायपालिका को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का वह आयाम स्थापित कराया जो कोरोना काल में वादकारियों के लिए वरदान साबित हुआ। देश में न्यायपालिका के पहले सूचना तकनीकी केंद्र की रूपरेखा तत्कालीन Cheif Justice Chandrachud के निर्देशन में ही तैयार हुआ। इसके अलावा एशिया के सबसे बड़े हाईकोर्ट के डिजिटाइजेशन का कार्य भी उन्होंने ही शुरू कराया। सात जजों की बृहद पीठ बनाकर निचली अदालत की सुरक्षा की मॉनिटरिंग की और नतीजतन राज्य सरकार ने इसके लिए अलग से बजट भी निर्धारित किया। जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने 31 अक्टूबर 2013 को इलाहाबाद हाईकोर्ट में मुख्य न्यायाधीश का पदभार संभाला था और लगभग 10 लाख लंबित मुकदमों की संख्या एक बड़ी चुनौती थी और तब यहाँ न्यायाधीशों के आधे से अधिक पद भी रिक्त थे और उन्होंने नियोजित तरीके से लंबित मुकदमों के निस्तारण पर ध्यान केंद्रित कराया। इसके अलावा न्यायिक अनुशासन पर भी ध्यान केंद्रित किया। वहीं लखनऊ में ट्रेनी जजों के हुल्लड़ मचाने का मामला इसका उदाहरण था और जब एक साथ 11 ट्रेनी जज को बर्खास्त कर दिया गया। साथ ही जिला न्यायालय में वकीलों को भी संदेश दिया गया कि अराजकता पर उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है और इसके लिए सभी जिला जजों से रिपोर्ट ली जाने लगी। इलाहाबाद हाईकोर्ट में आए दिन होने वाली हड़ताल पर भी उन्होंने अंकुश लगाया और इसके लिए हाईकोर्ट बार एसोसिएशन को भी विश्वास में लिया। वहीं लोकायुक्त प्रकरण में भी उन्होंने न्यायपालिका की साख को और ऊंचाई दी। साथ ही इलाहाबाद हाईकोर्ट के साल 2014 में ट्विन टावर गिराए जाने के आदेश को सुप्रीम कोर्ट ने बरकरार रखा था और जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की बेंच ने यह ऐतिहासिक फैसला दिया था। आपको बता दें कि जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ पूरे दो साल तक पदभार संभालेंगे और जस्टिस चंद्रचूड़ देश के पूर्व मुख्य न्यायाधीश जस्टिस why we Chandrachud के बेटे हैं। बता दें कि यशवंत विष्णु चंद्रचूड़ के नाम सबसे लंबे समय तक देश का मुख्य न्यायाधीश रहने का रिकॉर्ड दर्ज है और वह सात साल चार महीने मुख्य न्यायाधीश रहे थे और उन्हें आयरन हैंड्स के नाम से भी जाना जाता है। उन्होंने अपने कार्यकाल में कई ऐतिहासिक फैसले दिए, जिसमें पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के बेटे संजय गांधी को भी जेल भेज दिया था और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को नजरअंदाज करते हुए मुस्लिम महिलाओं के पति से गुजारा भत्ता लेने का हक दिया। इसी के साथ डीवाई चंद्रचूड़ पहले ऐसे मुख्य न्यायाधीश होंगे जिनके पिता why we Chandrachud भी सीजेआई रहे हैं और वह जस्टिस यू यू ललित का स्थान लेंगे, जो 8 नवंबर को सेवानिवृत्त हो रहे हैं। जस्टिस why we Chandrachud को 1978 में सीजेआई के रूप में नियुक्त किया गया था और वो 1985 में सेवानिवृत्त हो गए थे और उनके नाम पर सबसे लंबे समय तक सीजेआई रहने का रिकॉर्ड दर्ज है। और न्यायमूर्ति why we Chandrachud उस पाँच न्यायाधीशों की पीठ में से एक थे जिन्होंने 1976 में फैसला सुनाया था कि आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों को निलंबित किया जा सकता है और लोग अपने अधिकारों की सुरक्षा के लिए अदालत का दरवाजा नहीं खटखटा सकते हैं। और तब एकमात्र असंतुष्ट न्यायाधीश न्यायमूर्ति एच आर खन्ना थे। वहीं न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़ ने अपने करियर में दो बार अपने पिता के फैसलों को पलट दिया है। आपको बता दें कि न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़ ने 2017 में ये पुष्टि करते हुए कहा था कि निजता का अधिकार एक मौलिक अधिकार है और 1975 के आपातकाल के समर्थन करने वाले एक विवादास्पद आदेश को रद्द कर दिया था। और 41 साल बाद जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने आदेश को गंभीर रूप से त्रुटिपूर्ण बताया था और जस्टिस एच आर खन्ना की प्रशंसा की थी।
देश और दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।